आज हम शारीर स्थान का जो हमारा अंतिम अध्याय चल रहा है, आठवां अध्याय, जाति सूत्री अध्याय, उसका अंतिम भाग आज हम अध्ययन करने वाले हैं। कल तक हमने सूत्र नंबर पचास तक हमारा अध्ययन पूरा हुआ था। आज आगे जो शेष अध्याय बचा है उसका हम अध्ययन करेंगे। तो सूत्र नंबर 51 से हम पढ़ेंगे। वृत्ते च नामकर्मणि कुमारम परीक्षितुम उपक्रमेतायुषः प्रमाण ज्ञान हेतु। अब देखिए, जो प्रकृति का वर्णन करते समय हमने ये कहा था कि प्रकृति का जो अध्ययन करना है, मतलब देह प्रकृति अगर हम देख सकते हैं तो वो जन्म के नामकरण संस्कार के समय ही वो करते थे पहले प्राचीन काल में। और उस समय में बारह दिन तक ही वो प्रकृति, वाग्भट ने भी कहा है कि बारह दिन तक ही हमें प्रकृति का हम अंदाज कर सकते हैं कि इसकी प्रकृति किस प्रकार से हो सकती है। तो चरक भी इसी सूत्र में यही कह रहे हैं कि आयुषः प्रमाण ज्ञान हेतु, इसका आयु का प्रमाण कितना होगा, ये दीर्घायु होगा, मध्यम आयु होगा, ह्रस्वायु होगा, सुखायु होगा, असुखायु होगा, हितायु होगा, अहितायु होगा, इसके आयु की अवस्था किस प्रकार की होगी, इसका परीक्षण ये नामकरण संस्कार के समय ही करना है। आज हम क्या करते हैं, नामकरण संस्कार के एक हमने एक इवेंट बना के रखा है। नामकरण संस्कार हमने एक इवेंट बनाया है जो मॉडर्न सब कुछ वहां पे यूरोपियन लोगों का सब कुछ कल्चर हमने लिया है कि हम नाम रखते हैं, फिर वो नाम कहीं पे फ्लैश करते हैं, फिर उसको कुछ कुछ विविध पद्धति से निकालते हैं, फिर लोगों को दिखाते हैं, ऐसा सब कुछ हम करते हैं। वो ठीक है, एंजॉय करने में कोई प्रॉब्लम नहीं, पर उस समय वैद्य को बुलाकर क्या हम हमारे बच्चे का प्रकृति परीक्षण करते हैं क्या? ये समाज में आज विषय जाना चाहिए कि ये भी करते थे लोग पहले और आज भूल चुके हैं। इसलिए यहां पे कह रहे हैं वृत्तेश नाम कर्मणि, नामकर्म करने का संस्कार होने के बाद कुमारम परीक्षितुम, कुमार की परीक्षा करने के लिए उपक्रमेत, अगला उपक्रम करना है। कौन सी परीक्षा? आयुषः प्रमाण ज्ञान हेतु। अब आयु का प्रमाण ज्ञान हेतु कहा, कब समझेगा कैसे? तो आयु का प्रमाण ज्ञान हेतु समझने के लिए, मतलब समझना मतलब प्रकृति ही समझनी है कि इसकी प्रकृति कैसे होगी। देह जन्म, क्योंकि प्रकृति, देह प्रकृति के ऊपर ही आयु के प्रमाण डिपेंड है। तो वो लक्षण बता रहे, तत्र इमानी आयुष्मताम कुमाराणाम लक्षणानि भवन्ति। अब ये जो लक्षण है, इमानी मतलब आगे वर्णन किए हुए, ये आयुष्मताम कुमाराणाम लक्षणानि भवन्ति, जो दीर्घायु के लक्षण है वो हम बता रहे हैं।
इसको तंत्रयुक्ति लगाकर, विपर्य तंत्रयुक्ति लगाकर आप अल्पायु और मध्यमायु के लक्षण आप सोच सक, समझ सकते हो। हम बता रहे हैं वो दीर्घायु के लक्षण है। वो क्या क्या है? तद यथा एकैकजा मृदुवो अल्पा स्निग्धा सुबद्ध मूला कृष्णा केशः प्रशस्यते। तो उसके जो बाल है, उस बच्चे की बच्चा की जिसकी परीक्षा करनी है, वो मानवीय शरीर कितना है? बारह दिन का है। दस या बारह दिन में ही हमें नामकरण संस्कार करना है और उसी समय ये परीक्षण करना है। तो सबसे पहले उसके जो बाल है वो एक ही शहा, मतलब एक एक अलग अलग दिखाई दे रहे हैं, ऐसे मिश्र दो इकट्ठे वगैरह ऐसा कुछ नहीं है, एक एक बाल अलग है। मृदवहा स्पर्श में मृदु है, अल्पहा प्रमाण अल्प है उसका, बहुत ज्यादा घने बाल भी बारह दिन के बच्चे के नहीं होना चाहिए, वो विकृति है। स्निग्धहा स्निग्ध होने चाहिए, सुबद्ध मूलहा उसका जो मूल है वो बद्ध मूल होना चाहिए। कृष्ण और काले रंग के ऐसे बाल ये प्रशस्यते मतलब अच्छे कहे गए हैं। किसी का माइक चल रहा है, कृपया माइक म्यूट कर दीजिए। डॉक्टर जयश्री डमके कृपया आपका माइक म्यूट करिए। आगे व्यूढ़म दृढ़म समम सुश्लिष्ट शंख संधि ऊर्ध्व व्यंजन संपन्न संपन्नम उपचितम बलिभि बलिभ बलिभम अर्धचंद्राकृतिम ललाटम। उसका जो ललाट है जिसको हम कपो कपाल कहते हैं, वो कैसा है? व्यूढ़म मतलब चौड़ा है, दृढ़म दृढ़ है, समम सम मात्रा में, एक भाग ऊंचा है एक भाग छोटा है ऐसा नहीं है, सम प्रमाण में है। सु सुश्लिष्ट शंख संधि, जिसके शंख की और उसकी संधि सुश्लिष्ट है, मतलब अच्छे से आ, क्या कहते हैं उसको, दृढ़ है और आगे से अलग से नहीं दिख रही है। ऊर्ध्व व्यंजन संपन्नम उपचितम, जिसके व्यंजन कपाल के ऊपर जो लक्षण है, ऊर्ध्व रेशाएं जो होती है वो उभरी हुई है और स्पष्ट दिखने दिखाई देने वाली है। संपन्नम उपचितम पुष्ट है, कप जो ललाट है वो आगे आया हुआ है, पुष्ट है। और वलिभम अर्धचंद्राकृतिम ललाटम, और उसके जो आकार है वो अर्धचंद्राकृति इस प्रकार से और वलयाकार इस प्रकार से ललाट है। बहलौ विपुल समपीठौ समौ नीच वृद्धौ पृष्ठतो अवनतौ सुश्लिष्ट कर्णपुत्रकौ महाछिद्रौ कर्णौ। दोनों कान कैसे होने चाहिए? तो बहल बड़े हैं, छोटे से कान नहीं है, अच्छे बड़े कान है। विपुल समपीठो समान पृष्ठ वाले, दोनों के जो पीठ है वो एक समान है, एक छोटा एक बड़ा, एक ऊपर एक नीचे, ऐसा नहीं है। समो दोनों सम मात्रा में है। नीचे वृद्धो नीचे की ओर झुके हुए हैं, जो कान है वो नीचे की ओर झुके हुए हैं। पृष्ठतो अवनतो पीछे से आगे आए हुए हैं, ऐसा पीछे नहीं है, पीछे से आगे आए हुए, जैसे गजानन के हमारे कान होते हैं, भगवान गजानन के, उस प्रकार से वो कान है। फिर सुश्लिष्ट कर्णपुत्र को, अच्छे से कर्ण ये सिर से मतलब सिर से जुड़ा हुआ है, और कर्णपुत्रक है वो भी उत्तम मात्रा में है। कर्णपुत्रक मतलब ये आगे वाला जो है वो है, उसको उसमें कोई विकृति नहीं है। और महाछिद्र, जो कान का जो छिद्र है वो अच्छा उत्तम मोटा बड़ा का छिद्र है, छोटा सा, क्योंकि अगर बड़ा होगा तो ही वो श्रवण करने में सक्षम होगा। ऐसा कर्ण, देखिए ये सब कब किसमें देखना है, बारह दिन के बच्चे में देखना है, मैं बार बार बता रहा हूं। ये मनुष्यों के लक्षण, ये बड़े हुए मनुष्यों में नहीं चेक करना है, ये छोटे बच्चे में चेक करना है। फिर ईषत् प्रलंबितानि अवसंगते समय सहते महत्व भ्रुवो, जो भुवया है, भुवया मतलब जो भ्रू कहते हैं, जिसको आईब्रोज कहते हैं, वो ईषत् प्रलंबिनी ऐसे नीचे झुकी हुई, असंगते दोनों जो दोनों आंखों की जो भुई है वो ऐसे जुड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। उसके बाद असंगते समय, दोनों सम मात्रा में, एक ऊपर एक नीचे, एक बड़ी एक छोटी, ऐसा नहीं होना चाहिए। और संहते महत्व और बड़ी होनी चाहिए, ऐसे जो भ्रुव है वो उत्तम कही गई है। समय समाहित दर्शने व्यक्त भाग विभागे बलवती तेजसा उपपन्ने स्वंग अपांगे चक्षुषी। तो नेत्र जो है दोनों वो सम है, दोनों एक समान जैसे है। समाहित दर्शन दोनों से एक जैसा ही दिखाई दे रहा है। व्यक्त भाग विभाग है, उसके श्वेत वर्ण का कृष्ण वर्ण के जो भाग है वो व्यक्त है, मतलब स्पष्ट दिखाई दे रहे। बलवती नेत्रों में बल है, शक्ति है। तेजसा उपपन्ने नेत्र को देखने की शक्ति है और उसको तेजसीय भी है, मतलब बहुत देर तक प्र, प्र, प्रखर प्रकाश सहन नहीं कर पा रहा है, ऐसे नहीं होना चाहिए, क्योंकि बच्चे आंखें मूंद लेते हैं फिर अगर प्रकाश ज्यादा मात्रा में आता है तो, तो वो वो सहन कर सकता है। स्वंग अपांगे, और उसके जो आ, नेत्र के अंग प्रत्यंग है, वर्त्म पक्ष्म अपांग, ये सुंदर हो और जैसे प्राकृत है वैसे उस प्रकार से हो, ऐसे नेत्र प्रशस्त है। रुज्वी महोच्छ्वासा वंश संपत ईषत अवनताग्रा नासिका, जो नासिका है वो रुज्वी सीधी होनी चाहिए। महोच्छ्वासा जिससे बड़े श्वास बच्चा ले सके, मतलब बीच में कहीं पे अवरोध नहीं होना चाहिए। नेजल कोई पॉलिप है, कुछ अवरोध है, डीएनएस है, ऐसा कुछ नहीं, जन्मजात जन्मजात ऐसा हो सकता है, वो नहीं है। वंश संपत मतलब जो बीच का जो वंश है, नासा वंश, वो संपत है, गुणयुक्त है, सीधा है, टेढ़ा मेढ़ा है, विकृत है, टूटा है, फूटा है, ऐसा नहीं है। और किंचित अवनताग्रा, आगे का जो उसका जो अग्र है वो थोड़ा सा झुका हुआ, ऐसा ऐसा ऊपर आया हुआ नासिका ऐसे नहीं है, ऐसी नासिका प्रशस्त है। महत रुजु सुनिविष्ट दंतम दंतमास्यम, जो मुख है वो महत रुजु सुनिविष्ट दंत, उसमें दांत अच्छे से दंत मांसम, सॉरी ये दंत मांस जो है, क्योंकि छोटे बारह दिन के बच्चे में दंत तो नहीं होंगे, तो उसके जो दंत माम दंतम आस्यम, तो दंत का दंत से कहने से मतलब है जो उसके मसूड़े हैं वो अच्छे सुनिविष्ट हैं, क्योंकि बारह दिन के बच्चे को तो दंत नहीं हो सकते। आयाम विस्तार उप उपन्ना श्लक्षणा तन्वी प्रकृति वर्ण युक्ता जिह्वा, जो जीभ है उसकी वो आयाम और विस्तार से उपपन्न युक्त है, योग्य मात्रा में आयाम योग्य मात्रा में विस्तार ऐसा है। श्लक्षणा मतलब पिच्छिल है, तन्वी मतलब बहुत जड़ नहीं है, मतलब वो तनु मतलब तनु मतलब यहाँ पे बच्चा आराम से रो सकता है, वो आवाज निकाल सकता है। प्रकृति वर्ण युक्ता, उसका वर्ण जो है वो प्रकृति वर्ण मतलब आरक्त वर्ण का ऐसी तन जिह्वा होनी चाहिए, किंचित गुलाबी वर्ण का पिंक वर्ण का ऐसे जिह्वा होनी चाहिए। श्लक्ष्णम युक्त उपचयम उष्मा उपपन्नम रक्तम तालु, जो तालु प्रदेश है वो श्लक्ष्ण है, मतलब स्पर्श के लिए श्लक्ष्ण है। युक्त उपचयम, वहां पे जो वहां की जो प्राकृतिक संरचना है वो योग्य होनी चाहिए, और उष्मा उपपन्न वो किंचित गर्म लगना चाहिए, उष्मा यहाँ पे ठंडा नहीं होना चाहिए ये, और रक्तवर्णी ऐसा तालु प्रदेश होना चाहिए। महान अदीनहा, ये शब्द नीट ठीक से पठन करना चाहिए, ये महानदीनहा ऐसा उच्चार कर सकते हैं, पर वो महानदीनहा ऐसा नहीं है, महान अदीनहा ऐसा वो उसका भेद है। स्निग्धः अनुनादी गंभीर समुत्थो धीरः स्वरः, बच्चे का जो धीर है वो बड़ा होना चाहिए, जोर से चिल्लाना चाहिए उसने। महान अदीनहा मतलब सूक्ष्म आवाज नहीं, दीन आवाज नहीं है, अच्छी खासी आवाज है। फिर स्निग्धा, स्निग्ध आवाज है। अनुनादी, उसके अनुनाद होने चाहिए, मतलब बिना उसका रेजोनेंस होना चाहिए आवाज में। और गंभीर समुत्था, गंभीर समुत्थ का टीका देखते हैं क्या है, कुछ टीका तो नहीं है। गंभीर समुत्था मतलब वो पेट से निकली है, पेट से आवाज निकली है, ऐसे कि सिर्फ ऊपर ऊपर से आवाज नहीं आ रही है। और धीरहा, धीरा का अर्थ आ, ऐसा गंभीर आवाज जो होते हैं, ऐसी स्वर जो है वो प्रशस्त है। नाति स्थूलौ नाति कृशौ विस्तार उपपन्नौ आस्य प्रच्छदनौ रक्तौ ओष्ठौ, जो ओठ है वो ज्यादा स्थूल भी नहीं है, ज्यादा कृश भी नहीं है, उसका विस्तार योग्य मात्रा में है और आस्य को, मुखों को वो आच्छादित भी उत्तम से करता है और रक्तवर्णी ऐसे ओष्ठ ये प्रशस्त है। फिर कह रहे महत्यो हनु, हनु जो है वो बड़े है, उत्तम प्रमाण में है। फिर वृत्ता नाति महति ग्रीवा, जो ग्रीवा है वो वृत्ताकार है और ज्यादा ऊंची नहीं है। व्यूढ़म उपचितम उरहा, उर ये व्यूढ़ मतलब आगे आया हुआ और उपचित है मतलब पुष्ट है। गूढ़म जत्रु पृष्ठवंशश्च, जो जत्रु प्रदेश है और पृष्ठवंश, पीठ, पीठ का जो पृष्ठवंश स्पाइनल रीजन जो है वो गूढ़ है, मतलब मांस से उपनिविष्ट है, ऊपर से नहीं दिखाई दे रहा है। जो बालक अत्यंत कृश रहेगा उसका पृष्ठवंश हाथ को लग सकता है और जत्रु भी लग सकता है, मतलब ये कार्श के लक्षण है या जो विकृति के लक्षण है जो हाथ से लगना। विप्रकृष्टंतर स्तनो, स्तन पर स्तन जो है वह एक दूसरे से दूर होने चाहिए। असंपातिनी स्थिरे ग्रीवे, स्थिरे पार्श्व, जो पार्श्व प्रदेश है मतलब छाती का जो पार्श्व प्रदेश, जो लैटरल प्रदेश होता है वो असंपातिनी मतलब एक दूसरे से दूर और स्थिर होना चाहिए। वृत्त परि परिपूर्णायतो बाहु सक्तिनी अंगुलयश्च, दोनों हाथ दोनों पैर और उनकी अंगुलियां ये वृत्त और परिपूर्ण होनी चाहिए, मतलब आधी है, कटी हुई है, एक पैर है ही नहीं, मतलब पर्व जो होता है आंखों का, उंगलियों का, वो है ही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, सुप्रमाण में होना चाहिए। फिर महत उपचितम पाणीपादम, जो हाथ हस्त और पाद है वो बड़े और उपचित पुष्ट है। फिर स्थिरा वृत्ता स्निग्धा ताम्रा स्तुंगा कुर्माकारा करजाह, करज मतलब नख, हाथ के जो कर मतलब हस्त और उसके करज हाथ को जन्मे हुए, ऐसा जिसका एक अलग नाम है, करज मतलब नख। तो हाथ और पैर दोनों के नख नाखून ये कैसे है, स्थिर है, वहां पे वो सुनिविष्ट है। पार्श्वे सॉरी वृत्ता गोलाकार है, स्निग्धा ताम्र किंचित काल ताम्रवर्ण की मतलब तांबे के वर्ण जैसा, तुंगहा और ऊपर उठे हुए, और कुर्माकारा कुर्म की पीठ की तरह आकार जिसका है, ऐसे नख प्रशस्त है। प्रदक्षिणावर्ता उत्संगाच नाभि, नाभि राइट टू लेफ्ट ऐसी वर्तुलाकार है, मतलब उसमें जो आवर्त है वो दक्षिणावर्त है, और उत्संगा मतलब उसका जो बाहर का भाग है वो ऊपर उठा हुआ, इस प्रकार से नाभि है। अभी नाभि का पतन नहीं हुआ है, बारह दिन तक नाभि का पतन नहीं हुआ होता है, इसलिए वहां पे वो गड्ढा नहीं होगा नाभि के जगह पे, नाभि वहां पे गर्भ नाभि नाड़ी का अवशेष वहां पे अभी भी अवशिष्ट रहेगा।
उरहा त्रिभागहीना समा सम समुपचित मांसा कटी। कटी ये उर से तीन भाग छोटी होनी चाहिए, जितना उर है उससे त्रिभागहीना ऐसी होनी चाहिए। समा, समा मात्रा में होनी, एक भाग बड़ा है एक भाग छोटा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर एक प्रश्न आया है दक्षिणावर्त मतलब कैसा, तो उसके बाजू में जो आवर्त रहते हैं, बालों के छोटे छोटे बाल रहेंगे या कुछ मतलब जो लव कहते हैं, जो शरीर पर एक छोटे से रोम होते हैं वो, या फिर जो आकार है वो राइट टू लेफ्ट ऐसा होता है। आप नाभि का परीक्षण कीजिए किसी व्यक्ति का, वो कभी लेफ्ट टू राइट रहती है, कभी राइट, आवर्त जो होता है वैसे आवर्त होता है बाजू में, क्योंकि उससे वो ऐसे गोलाकार करके नाभि नाड़ी आगे निकलती निकली हुई होती है। तो ये बारह दिन का बच्चा है तो उसमें नाभि नाड़ी अभी तक निकली नहीं होगी, तो वहां पे वो आवर्त वहां पे हो सकता है। फिर कटी जो है वो उरस्त्रिभागहीना, फिर समः समुपचित मांसा, उसके जो मांस है कटी प्रदेश में वो उपचित है। वृत्तौ स्थिरौ उपचित मांसौ नाति उन्नतौ नाति अवनतो स्फिचौ, उस बालक के जो स्फीत प्रदेश है वो वृत्ताकार होने चाहिए, स्थिर होने चाहिए, उपचित मांस से उपचित होने चाहिए, पुष्ट होने चाहिए और बहुत ऊंचे भी नहीं और बहुत लटके हुए भी नहीं, इस प्रकार से उसके दोनों स्फीत प्रदेश होने चाहिए। अनुपूर्वम वृत्ताौ उपचयो युक्तौ उरु, उसकी जो उरु प्रदेश है मतलब जिसको हम थाई कहते हैं, वो कैसे होने चाहिए, तो वृत्त अनुपूर्वम वृत्त मतलब ऊपर से नीचे ऐसे क्रमशः बड़े ऐसे छोटे छोटे होते हुए अनुपूर्वम वृत्त और उपचय पुष्ट होने चाहिए। नाति उपचिते नाति अपचिते एणी पदे प्रगूढ़ स्थिरास्ति जंघे, जंघा मतलब जानू से नीचे का पैर, जानू से घुटने तक का पैर जो है उसको जंघा कहते हैं। वो कैसे होना चाहिए, बहुत ज्यादा अपचित भी नहीं और बहुत उपचित पुष्ट भी नहीं, आ, ऐसा। और एणी पदे प्रगूढ़ सिरा संधि, जो एणी प्रदेश है मतलब जो गुल्फ प्रदेश है वहां पे सिरा संधि और अस्थि ये गूढ़ है, मतलब मांस से सुनिविष्ट है। आगे नाति उपचितो नाति अपचितो गुल्फे, गुल्फ प्रदेश भी ज्यादा पुष्ट भी नहीं है, ज्यादा अपचित कृश भी नहीं है। पूर्वोपदिष्टौ गुणौ पादौ कुर्माकारौ, पूर्व ये जो गुण बताए पहले पाद के अभी सभी वो, और कुर्माकार पाद होना चाहिए, मतलब किंचित कुर्म, कुर्म मतलब जो कछुए की पीठ होती है उस प्रकार से बीच में उठा ऊपर उभरा हुआ ऐसा होना चाहिए। प्रकृति युक्तानि वात मूत्र पुरुष गुह्यानि, तथा उसके जो वात मूत्र पुरुष और गुह्य प्रदेश जो है वो प्रकृति युक्त होना चाहिए, मतलब प्राकृत लक्षणों से युक्त होना चाहिए, विकृति वहां पे नहीं होनी चाहिए। स्वप्रजागरण आयास स्मित रुदित स्तन ग्रहणानि, जो बालक है वो उसका जो जागरण स्वप्न जागरण है वो एक्चुअली स्वप्न जागरण ऐसा होना चाहिए, उसकी नींद और जागरण ये सम मात्रा में होने चाहिए। आयास उसके जो कष्ट है शरीर की चेष्टाएं है वो भी योग्य होनी चाहिए। उसकी हंसी उसका रोना और उसका स्तन ग्रहण मतलब स्तन्य ग्रहण ये भी प्राकृत होना चाहिए। यश्च किंचित अन्यम अन्यद अपि अस्ति, अनुक्तम अपि अस्ति, तदपि सर्वं प्रकृति संपन्नम इष्टम। अभी यहाँ पे हमने कुछ लक्षण बताए, पर और भी ऐसे अनुक्त लक्षण होंगे जो ज्योतिष शास्त्र या अन्य किसी शास्त्रों में से वर्णन किए होंगे, वो भी यहाँ पे प्रकृति संपन्न में लेने चाहिए। विपरीतम पुनः अनिष्टम, इसके विपरीत लक्षण, ये अनिष्ट लक्षण है। इति दीर्घायु लक्षणानि, ये दीर्घायु के लक्षण है। इसका परीक्षण जन्म के बाद सिर्फ 10 या 12वें दिन तक नामकरण संस्कार के बाद त्वरित उसी दिन करने चाहिए। जो मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि प्रकृति का परीक्षण ये 12 दिन तक ही करना है, उसका एक ये और संदर्भ है। ये संदर्भ मैं जानबूझ के नहीं बताया था, वाग्भट का ही बताया था, क्योंकि क्रमशः जब हम विषय पे आएंगे तो धीरे-धीरे एक-एक विषय क्लियर होते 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 वो विषय पूरा समझ में आता है। तो अभी मुझे लगता है कि प्रकृति के बारे में आपके मन में कुछ प्रश्न नहीं होंगे, देह प्रकृति और दोष प्रकृति को लेके। फिर आगे जाएंगे, अतो धात्री परीक्षा में उपदेक्षा महा। अब धात्री की परीक्षा का वर्णन कर रहे। अथ ब्रूयात, ऐसा कहते हैं कि धात्रीम आनय समान वर्णाम, मैं पहले सूत्र पढ़ लेता हूं। यौवनस्थाम निभृताम अनातुराम अव्यंगाम अव्यसनाम अविरूपाम अजुगुप्सिताम देशजातीयाम अक्षुद्राम अक्षुद्रकर्मिणीम कुले जाताम वत्सलाम अरोगाम जीवत्वत्साम पुंवंसाम दोघ्रीम अप्रमत्ताम अनुच्चारशायिनीम अनंत्यावसायिनीम कुशलोपचाराम शुचिम अशुचिम द्वेषिणीम स्तन स्तन स्तन्य संपद उपेताम इति। अगर बालक को धात्री की जरूरत लग रही है, माता का दूध पर्याप्त नहीं है, तो धात्री की योजना करनी पड़ती है। और वो धात्री कैसे होनी चाहिए? तो वो समान वर्णा, बालक का जो वर्ण है, वर्ण का अर्थ त्वचा का जो वर्ण है उसके समान वर्ण की वाली होनी चाहिए। बालक गौर वर्ण का है तो धात्री भी गौर वर्ण की, बालक कृष्ण वर्ण का है धात्री भी कृष्ण वर्ण की, ऐसा समान वर्ण की होनी चाहिए। यौवनस्था तरुण मध्यम वय की चाहिए। निभृताम, निभृत मतलब उसके ऊपर हम विश्वास कर सकते हैं। जैसे पुतना ये धात्री के स्वरूप में आई थी कृष्ण को, कृष्ण के पास, और वो निभृत नहीं थी, तो उसकी धात्री के पास हम हमारा बच्चा सौंपने वाले हैं, तो वो विश्वास पात्र होने चाहिए। अनातुराम, उसको कुछ व्याधि नहीं होना चाहिए। अव्यंगम, उसमें शारीरिक मानसिक व्यंग नहीं होने चाहिए। अव्यसनाम, उसको कुछ किसी प्रकार के व्यसन भी नहीं होने चाहिए, दुर्व्यसन उसको नहीं होने चाहिए। या मिश्री लगा के बैठी है, ये तंबाकू खाने के लिए बैठी है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अविरूपा मतलब उसका जो स्वरूप है वो प्रसन्न होना चाहिए, विकृत स्वरूप नहीं होना चाहिए। अजुगुप्सिता, अजुगुप्सित मतलब उसका स्वभाव जो है वो निंदित नहीं होना चाहिए। मतलब, मतलब आगे है तो बच्चे का ख्याल रखने से ज्यादा घर में क्या क्या वस्तुएं है या जो क्या कहते हैं, बोलना चलना है वो विकृत नहीं होना चाहिए। देश जाति या जिस देश का बालक है उसी देश की वो रहने वाली होनी चाहिए, परदेशीय नहीं होने चाहिए। अक्षुद्राम मतलब जो उसका जो आचरण है वो क्षुद्र नहीं होना चाहिए। क्षुद्र, यहाँ क्षुद्र शब्द है, क्षुद्र का अर्थ जो हीन है ऐसा। और जो जातियों में, चतुर जाति में जो शूद्र है, चतुर जाति में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र कहा जाता है, वहां पे क्षुद्र ये शब्द नहीं है। ये गलतियां करते हैं लोग, क्षुद्र नहीं है, वहां पे शब्द है शूद्र। यहां पे जाति का कुछ भी संबंध नहीं है। यहां पे उसके जो कर्म, उसका जो आचरण है वो क्षुद्र है, मतलब हीन है। और अक्षुद्र कर्मिणीम कुले जाताम, जिस घर का आचरण भी क्षुद्र नहीं है, ऐसे अच्छे घर की वो जाति कोई भी हो सकती है, ऐसे अच्छे घर की वो होनी चाहिए। वत्सलाम, वत्सला मतलब उसको उस अपत्य के, उस बच्चे के प्रति प्यार होना चाहिए। अरोगाम, जिसके बच्चे, अरोगाम जीवित वत्साम, जिस खुद के उसके बच्चे होने चाहिए, वो रोगी नहीं होने चाहिए, विकृत नहीं होने चाहिए और वो जीवित होने चाहिए। पुंवत्सम, जिसको ज्यादा पुरुष बच्चे होते हैं ऐसे होने चाहिए। दोग्ध्रीम, जिसको दूध अच्छा आता है। अप्रमत्ताम, जो पागल नहीं है ऐसी। अनुच्चार शाइनीम, जो बालक के उच्चार मतलब मूत्र, बालक के मूत्र के ऊपर सोने वाली या बैठने वाली नहीं होनी चाहिए। इसका अर्थ क्या है, अभिप्रेत अर्थ, बालक ने अगर मलमूत्र विसर्जन किया तो त्वरित उसको साफ करने वाले होने चाहिए। अनंत्यावसायिनी मतलब जो अनंत्यावसायिनी मतलब जो चांडालादि जो स्त्रियां है या वो जो पतिता पतिता है, मतलब उसके नेचर जो है वो ठीक नहीं है, ऐसी नहीं होनी चाहिए। कुशल उपचाराम, उसको बालक के सभी उपचार करने में वो कुशल है, उसको कैसे स्नान करवाना है, स्तनपान कैसे करवाना है, उसको कपड़े कैसे पहनाने हैं, उसको अभ्यंग कैसे करना है, उसको सुलाना कैसे है, आंखों में काजल आ, मतलब अंजन कैसे करना है, कर्ण में तेल कैसे डालना है, तालू में तेल कैसे लगाना है, ये सब कुछ उसको आना चाहिए। शुचिम, खुद स्वच्छ शुचि युक्त होनी चाहिए और अशुचि द्वेष, जिसको अशौच का द्वेष है ऐसी होनी चाहिए। स्तन स्तन्य संपद, जिसके स्तन और स्तन्य दोनों संपद होने चाहिए, उसके लक्षण आगे दिए हुए हैं, ऐसी धात्री ये योग्य है। फिर अभी स्तन्य संपद क्या है, स्तन संपद क्या है वो बता रहे हैं। तत्र इयम स्तन संपद नाति ऊर्ध्वम नाति लंबौ अनति कृशौ अनति पीनौ युक्त पिप्पलकौ सुख प्रपानौ चेति स्तन संपद। स्तन कैसे होने चाहिए, उत्तम गुणों से युक्त कैसे है, तो न अधिक ऊर्ध्व न अधिक लंबे न अधिक कृश न अधिक मोटे, और स्तन के जो चुचुक है, स्तन चुचुक, वो पिप्पल जो है वो युक्त है, मतलब जिसके उच्च स्तन वृंत, उसका स्तन वृंत उच्च होना चाहिए, और सुख प्रपानो, बालक को वो पान करने के लिए सुखपूर्वक हो सकता होने चाहिए।
ये स्तन संपद है। अब स्तन्य संपद क्या है? तो प्रकृति वर्ण गंध रस स्पर्शम, जिस स्तन्य का वर्ण रस गंध और स्पर्श ये प्राकृत होना चाहिए। उदपात्रे च दुह्यमानम उदकम वेति प्रकृति भूतत्वात्, जो प्राकृत स्तन्य होगा वो उदपात्रे, जब पानी के युक्त जल में वो डाला जाएगा तब एक तो वो पानी पानी में घुल मिल जाएगा या पानी को पानी के ऊपर मतलब तैरेगा नहीं, पानी के ऊपर तैरेगा भी नहीं और पानी में डूब भी नहीं जाएगा। ऐसा स्तन स्तन्य उत्तम है। तत्पुष्टिकरम आरोग्यकरम च इति स्तन संपद, ऐसा स्तन्य ये पुष्टिकर और आरोग्यकर है, ऐसा समझना चाहिए। अतो अन्यथा व्यापन्नम नियम, इसके विपरीत लक्षण का होगा तो वो विकृत स्तन्य है, ऐसा समझना चाहिए। अब उसका विशेष दोष विशेष बता रहे हैं, उसके दोष विशेष क्या है? तो श्याव अरुणवर्णम कषाय अनुरसम विशदम अनालक्षगंधम रूक्षम द्रवम फेनिलम लघु अतृप्तिकरम कर्षणम वात विकाराणाम कर्तृः वातोपसृष्टम क्षीरम अभिज्ञेयम। तो जो श्याव अरुण वर्ण का है, किंचित दुग्ध में सावली से छटा है या कालसर लाल वर्ण का छटा है, ऐसा कषाय अनुर जिसका अनुरस ये कषाय रस का है। विशदम, विशद का अर्थ है पिच्छिलता रहित, स्तन्य में किंचित पिच्छलता होनी चाहिए, किंचित वो भी नहीं है। अनलक्ष्य गंधम, जिसका गंध की प्रतीति नहीं होती, उसका एक विशिष्ट गंध होना चाहिए, वो गंध भी नहीं है। रूक्षम द्रवम फेनिलम, लघु तृप्ति, जो इसमें ऊपर थोड़ा सा फेन आ रहा है, लघु है, मात्रा में कम है। अतृप्तिकरम, जिसको पीने से बालक की तृप्ति नहीं होती। कर्षणम वात विकाराणम कर्तृ, जो कार्श निर्माण करने वाला है और वायु के विकार निर्माण करने वाला है, ऐसा स्तन्य ये वातोपसृष्टम क्षीरम, वह वात से विकृत है, ऐसा समझना चाहिए। कृष्ण नील पीत ताम्रावभासम तिक्त अम्ल कटुक अनुरसम कुणप रुधिर गंधी वृष उष्णम पित्त विकाराणाम कर्तृ च पित्तोपसृष्टम क्षीरम अभिज्ञेयम। जो काले रंग का, जो नीले रंग का, पीले रंग का, ताम्र वर्ण का ऐसा स्तन्य होगा तो वो पित्त दुष्ट है। अगर इन्होंने ऐसा लिखा है तो शायद उन्होंने इस प्रकार के स्तन्य देखे होंगे, ऐसा स्तन्य स्राव हुआ हुआ उन्होंने देखा होगा, तो वो व्याधि का कारण है। कई प्रकार के अब ब्रेस्ट, सीए ब्रेस्ट अगर होता है तो उससे जो स्राव निकलते हैं वो भी इसी प्रकार के अलग अलग प्रकार के होते हैं। तिक्त अम्ल कटु का अनुरसम, उसका जो अनुरस है वो तिक्त अम्ल कटु नहीं होना अगर होगा तो पित्त से दुष्ट है। कुणप रुधिर गंधी, जिससे कुणप गंध आता है या रुधिर रक्त का गंध आता है। उष्ण है, मतलब उसका जो स्पर्श है वृषोष्ण, बहुत ज्यादा गर्म है। पित्त, ये पित्त विकार निर्माण करने वाला अगर होगा तो वो पित्तोपसृष्ट है, ऐसा समझना चाहिए। अत्यर्थ शुक्लम अति माधुर्य उपपन्नम लवण अनुरसम घृत तैल वसा मज्जा गंधी पिच्छिलम तद उदक पात्रे तंतुम उदक पात्रे अवसीद श्लेष्म विकाराणाम कर्तृः श्लेष्मोपसृष्टम क्षीरम अभिज्ञेयम। अगर वो अत्यंत शुक्ल, अत्यंत सफेद वर्ण का है, चूने के जैसा दिखाई दे रहा है, अति माधुर्य अत्यंत मधुर है, लवण और उसका अनुरस लवण है, घृत तैल वसा मज्जा इस, इस जैसे गंध उससे आ रहे हैं, पिच्छिल ज्यादा पिच्छिल मात्रा में है, तंतुवत है मतलब तंतु उसमें आते हैं, और उदक पात्रे अवसीद पानी में डाल दिया गया तो वो डूब जाता है, ऐसा और श्लेष्म विकार निर्माण करने वाला ऐसा स्तन्य ये श्लेष्मा से उपसृष्ट है, ऐसा समझना चाहिए। तेषां तु त्रयाणामपि क्षीरदोषाणां प्रतिविशेषम अभिसमीक्ष्य यथास्वम यथादोषम च वमन विरेचन आस्थापन अनुवासनानि विभज्य कृतानि प्रशमनाय भवति। अब उसकी चिकित्सा क्या है, तो माता को और धात्री की स्तन्य दुष्टि की चिकित्सा कैसे करनी है, तो ऐसे तीनों दोषों के लक्षण हमने बताए। तो ऐसे तीनों प्रकार के दुष्टि के लक्षणों में प्रति विशेषम अभिसमीक्ष, क्या विशेष है, मतलब दोषों का विशेष क्या है, कौन से दोष का है, ऐसे द्वंद्वज भी हो सकते हैं। वो देखने के बाद यथास्वम जैसा स्तन्य है, दुष्टि जिस प्रकार की है, यथा दोषम जैसा दोष है, उस प्रकार के अनुसार पहले शोधन चिकित्सा करनी है। तो वमन विरेचन आस्थापन अनुवासन ऐसा विभज्य मतलब दोषों के अनुसार विभाजन करके उस प्रकार से प्रशमनाय शोधन करना है। पान अशन विधि तु दुष्ट क्षीरायः। अब पान शोधन के बाद पान अशन विधि क्या है, तो दुष्ट क्षीरा जिसका क्षीर दुष्ट है उसको यव गोधूम शालिषष्टिकम मुद्ग हरेणु कुलत्थ सुरा सौवीरक मैरेय मेदक लशुन करंज प्रायास्यात, उसका अन्नपान ये यव गोधूम शाली मतलब तंडुल, फिर षष्टिक मतलब साठ दिन लगने वाला तंडुल, फिर मुद्ग मतलब मूंग हरेणु कुलत्थ सुरा सौवीरक मैरेय मेदक ये सभी मद्य के प्रकार है जो धान्यों से बने जाते हैं या फलों से बने जाते हैं। लहसुन कर लहसुन और करंज, इससे प्राप्त करंज कोई खाता नहीं है, पर इसका करंज क्यों बताया होगा, ये कृमि नाशना के लिए, मतलब जो कृमि से दुष्टि हो सकती है स्तन्य की, उसके लिए बताया है। क्षीर दोष विशेषांश्च अवेक्ष अवेक्ष तत्तत् विधानम कार्यम स्यात्। क्षीर के दोष कौन से किस प्रकार के हैं और उसकी अवस्था क्या, लक्षण क्या है, उसका परीक्षण करके अवेक्ष अवेक्ष क्या करना है, तत्तत् उसका विधान मतलब चिकित्सा करनी है। पाठा महोषध सुरदारु मुस्ता मुर्वा गुडुची वत्सक फल किराततिक्त कटुक रोहिणी सारिवा कषायाणाम च पानम परश। अब कौन बताएगा कौन सा गण है ये? ये महाकषाय में इसका गण है, किसके कंठस्थ है महाकषाय? ये कौन सा गण है?
स्तन्य शोधन।
वेरी गुड, थैंक यू। ये स्तन्य शोधन गण है। पाठा महोषध, ये सेम महाकषाय में वर्णन किया हुआ ये कषाय है। पाठा महोषध सुरदारु मुस्ता मुर्वा गुड़ुची वत्सक फल किरात तिक्तक कटुक रोहिणी सारिवा इति दशेमानि स्तन शोधनानि भवन्ति। तो ये उसके, उसका कषाय करके उसका पान करना है। अब देखिए महाकषाय का विषय निकला है तो मैं दो मिनट में बता देता हूं कि महाकषाय ये दस द्रव्य इकट्ठे करके नहीं देने हैं, दस द्रव्यों का इकट्ठा क्वाथ करके कभी नहीं देना है। तो इसमें से जो योग्य द्रव्य है उस अवस्था अनुसार जो योग्य द्रव्य है, ऐसा कोई एक का कषाय, दो का कषाय, तीन चार पांच ऐसे मिश्र करके उसके अलग अलग परमुटेशन कॉम्बिनेशन करके हम उसके कषाय बनाने चाहिए। तो ये दस महाकषाय मतलब दस कषाय इकट्ठे करके उसको देना है, ऐसी कल्पना नहीं है ग्रंथकार की। इसको इसमें दस महा दस कश द्रव्यों के दस अलग अलग अवस्था हो सकती है, तो इसका अध्ययन करना पड़ता है। तथा अन्येषां तिक्त कषाय कटुक मधुराणाम द्रव्याणाम प्रयोगः, तथा अन्य भी तिक्त कषाय कटु मधुर ऐसे द्रव्यों का प्रयोग करना है। क्षीर विकार विशेषान अभिसमीक्ष मात्राम कालम च, ऐसे क्षीर विशेष का मतलब दोषों का विशेष देखकर मात्रा और काल का विचार करके देना चाहिए। इति क्षीर विशोधनानि, ये स्तन्य शोधना की प्रक्रिया है। अब क्षीरजननानि, क्षीरजननानि तु अगला सूत्र 57, तु मद्यानि सिधु वर्जानि, सीधु छोड़ के सभी मद्य दे सकते हैं। ग्राम्य अनुप औदकानि च शाक धान्य मांसानि, ग्राम्य अनुप और औदक ऐसे शाक धान्य और मांस उसके प्रकार देने हैं। द्रव मधुर अम्ल लवण भूयिष्ठाश्च आहारा, जो द्रव युक्त द्रव है, उत्तम द्रव गुण है, मधुर रस है, उसके बाद अम्ल लवण ऐसा भूयिष्ठ आहार देना चाहिए। क्षीरिणी च औषधया, जो क्षीरी वृक्ष है उसकी जैसे जो क्षीरी वृक्षों का जो वर्ग है उसका उपचार करना है। क्षीरपानम अनायासस्य, दुग्धपान नित्य करना है और अनायास मतलब ज्यादा शरीर को कष्ट नहीं देने हैं। वीरण षष्टिक शाली इक्षुवालिका दर्भ कुश काश गुंद्रा इत्कट मूल कषायणाम, ये सभी द्रव्य स्थिर जनन गण में भी आते हैं, इसका पान करना है। ऐसे स्तन्य जननानि ये गण है। अब आगे धात्री तु यदा स्वादु बहुल शुद्ध दुग्धा स्यात् तदा स्नातानुलिप्ता शुक्ल वस्त्रम परिधाय। अब धात्री का दुग्ध ज्यादा मधुर है और शुद्ध दुग्ध है, मतलब स्तन्य संपत है, ऐसा समझकर उसको स्नान करवाकर उसको स्तन प्रदेश में और शरीर प्रदेश में लेपन करके शुक्ल वस्त्रों का परिधान करके फिर उसको ऐन्द्री ब्राह्मी शतवीर्या सहस्त्रवीर्या अमोघा अव्यथा शिवा अरिष्टा वाट्यपुष्पी विश्वक्सेन कांता च बिभ्रत्य औषधिम कुमारम प्रांगमुखम प्रथमम दक्षिणम स्तनम पा। अब ये गण कौन सा है? ऐन्द्री ब्राह्मी शतवीर्या सहस्त्रवीर्या, ये कौन सा महाकषाय है?
नहीं, ये प्रजास्थापन है। यस, ये प्रजास्थापन गण है, प्रजास्थापन महाकषाय है। और इसमें ऐन्द्री, ब्राह्मी, शतवीर्या मतलब नील रंग की दुर्वा, सहस्त्रवीर्या मतलब श्वेत दुर्वा, अमोघा मतलब पाटला, इसकी टीका है अमोघा इति पाटला, शिवा सॉरी अव्यथा, अव्यथा मतलब गुड़ुची, शिवा मतलब हरितकी, अरिष्टा मतलब ये जिसको रीठा कहते हैं मराठी में, वाट्यपुष्पी मतलब महाबला, और विश्वक्सेन कांता। विश्वक्सेन कांता दो प्रकार का है, एक तो अपराजिता को के भी कहते हैं विश्वक्सेन कांता, या फिर जो वाराही कंद है उसको भी कहते हैं। तो ऐसे प्रजास्थापन गण को लेकर ऐसी औषधि का धारण करके, औषधि धारण मतलब एक तो सेवन करके या फिर हाथ में धारण करके, फिर कुमार को जो बच्चा है उसको लेके प्रांग मुख, उसका कुमार का जो मुख है वो पूर्व दिशा में होना चाहिए, सॉरी खुद का मुख पूर्वाभिमुख होकर जो धात्री जो बैठी है वो पूर्व दिशा की ओर मुख करके प्रथमतः दक्षिण स्तन से स्तनपान करना शुरू कर देना चाहिए। इति धात्री कर्म, ऐसा धात्री कर्म यहाँ पे बताया। अतो अनंतरम, अब इसके बाद कुमारगारम विधिम अनुव्याख्यास्यामः। जो कुमार का आगार, पहले सूतिकागार का वर्णन किया था, अब कुमारगार मतलब जो बालक जन्मा है उसके लिए भी एक कुछ काल के लिए एक छोटा सा आगार मतलब एक जगह बनानी है, घर बनाना है। तो कैसा करना है, वास्तु विद्या कुशलः, जो वास्तु विद्या में कुशल व्यक्ति है, इस व्यक्ति के द्वारा प्रशस्तम रम्यम अतमस्कम, जो प्रशस्त जगह है मतलब जहां पे भूमि के दोष है वो वर्ज है, ऐसी भूमि गुणवान है। रम्यम मतलब रमणीय भूमि है, अतमस्कम जहां पे अंधकार नहीं है, तम तम नहीं है, निवातम जहां पे ज्यादा मात्रा में वायु विजन नहीं हो रहा है, प्रवात एक दिशा किंतु एक जगह से वायु अंदर आ रही है, दृढ़म अपगत श्वापद पशु दंष्ट्री मूषिक पतंगम, जहां पे किसी भी प्रकार के श्वापद पशु द्रंष्ट्री मतलब जिसको दाढ़ है, बड़े बड़े दांत दांत है, ऐसे जो व्याघ्र सिंह आदि जो पशु है, या जिसको द्रंष्ट्रा मतलब जो काटने वाले ऐसे जो है पशु पक्षी, मूषिक आदि पतंग आदि ऐसे वहां पे नहीं आते हैं। सुविभक्त सलिल उलूखल मूर्च सॉरी मूत्र वर्च स्थान स्नान भूमि महानस मृत्यु सुखम, जहां पे पानी की जगह, उलूखल की जगह, मूत्र वर्च त्याग की जगह, मतलब टॉयलेट जहां पे ये है, स्नान मतलब बाथरूम, भूमि महानस जहां पे स्वयं पाकघर, ये सभी सुविभक्त अलग अलग किए गए हैं, सभी एक ही जगह पे नहीं है, मतलब केवल एक रूम बांध कर रखी है ऐसा नहीं करना है, अलग अलग विभाग उसमें होने चाहिए। ऋतु सुख, ऋतु के अनुसार सुख होने चाहिए, शीतकाल में उष्ण, उष्णकाल में शीत, ऐसे होने चाहिए। यथा ऋतु शयन आसन आस्तरण संपन्नम कुर्यात्, ऋतु के अनुसार शयन आसन बैठने का, जो सोने का, और आस्तरण जिसके ऊपर फैलाना है, ऐसा जब सभी उप उपक्रम या उपसंग्रह वहां पे होने चाहिए। तथा सुविहित रक्षा विधानम मंग, बलि मंगल होम प्रायश्चित्तम शुचि वृद्ध वैद्यानुरक्त जन संपूर्णम, ऐसा होना चाहिए। जहां पे सुविहित मतलब जैसा शास्त्रों में बताया है उसके अनुसार रक्षा विधान कर सकते हैं, बलि दे सकते हैं, मंगल होम वहां पे कर सकते हैं, प्रायश्चित्त कर सकते हैं। और शुचि वृद्ध वैद्य जो अत्यंत स्वच्छ है, शारीरिक मानसिक मानसिक शौच है, ऐसे वृद्ध व्यक्ति या वैद्य गण वहां पे, और अनुरक्त जन जिसको बालक के प्रति प्रेम है, ऐसे जो उसके आप्त गण है वहां पे वो आगार युक्त होना चाहिए। इति कुमारागार विधि। सूत्र 59 यहाँ पे खत्म हुआ। अब सूत्र, सूत्र 60, शयन आसन स्तरण प्रावरणानि कुमारस्य मृदु लघु शुचि सुगंधिनी स्युः। बालक के लिए जो शयन आसन और आस्तरण ये प्रावरण जो बनाने वाले हैं हम, वस्त्र जो है वो कैसे होने चाहिए? मृदु, स्पर्श में मुलायम होने चाहिए, लघु होने चाहिए, ज्यादा हेवी वेट नहीं होने चाहिए, हल्के होने चाहिए, शुचि स्वच्छ होने चाहिए और सुगंधिनी, उससे अच्छा गंध आना चाहिए। स्वेद मल जंतुमंती मूत्र पुरुष उपसृष्टानि च वर्जानि स्युः, जिसमें से स्वेद का, मलों का, जंतु युक्त है, मल युक्त है, स्वेद युक्त है, मूत्र पुरुष युक्त है, ऐसा जो वस्त्र है वो त्वरित निकाल देने चाहिए, बदलने चाहिए, वो उसके वहां पे रखना नहीं चाहिए। असति संभवे अन्येषां तानि एव च सुप्रक्षालितो उपधानानि, अगर ऐसा मलमूत्र युक्त हो गया तो उसको त्वरित प्रक्षालित करना चाहिए, उसको धोकर रखना चाहिए। सुधूपितानि, उसको धूपन करवा के रखना चाहिए। शुद्ध शुष्काणि उपयुक्त, और ऐसा शुद्ध और सूखा हुआ वस्त्र का उपयोग बालकों के लिए करना चाहिए। कितने बारीक बारीक से मुद्दे बताए, देखो कितने ये सूक्ष्मता से वर्णन किया है। देखो यहाँ पे ऐसा वर्णन ज्यादा किसी ग्रंथ में मिलता नहीं है। धूपनानी, अब धूपन करने के लिए बताया तो उसके लिए क्या क्या करना है। पुनः वाससाम शयन आस्तरण प्रावरणाम, जो शयन आस्तरण और प्रावरण के जो वस्त्र है उसके धूपन के लिए यव सर्षप अतसी हिंगु गुग्गुलु वचा चोरक वयस्था, वयस्था मतलब ब्राह्मी, गोलोमी मतलब श्वेत दुर्वा, जटिला मतलब जटामासी, पलंकशा मतलब गुग्गुल और अशोक रोहिणी, ऐसे जो मतलब कुटकी, ऐसे सभी, और सर्प निर्मोक, सर्प की त्वचा, इसको घृत युक्तानि स्यु, इसमें से जो द्रव्य मिलेंगे उसको घृत में युक्त करके उसका धूपन करना है। ये सभी द्रव्य भूतहर बताते हैं। भूतहर मतलब जो सूक्ष्म जीव है, ऐसे सूक्ष्म जीवों का वो नाश करने वाले हैं।
और सभी द्रव्य तिक्त कषाय कटु रस के हैं, यानी जो शोषण करने वाले, दोषों को ज्यादा प्रकोपित नहीं करने वाले, ऐसे द्रव्य वहां पे मिलते हैं। मणयश्च धारणीयः कुमारस्य खड्ग रुरु गवय वृषभानां जीवताम एव दक्षिणेभ्यो विषमाण विषाणेभ्यो अग्राणी गृहीतानि स्युः। जो कुमार के ऊपर, कुमार पर हमें जो मणि आदि धारण करने हैं, तो मणयश धारणया कुमारा, धारण करने चाहिए, मणि वगैरह शरीर पर धारण करने चाहिए। उसको खड्ग, रुरु और गवय वृषभ जो जीवित है, ऐसा जीवित खड्ग, खड्ग मतलब गेंडा, रुरु मतलब एक मृग है, गवय मतलब नील गाय और वृषभ मतलब बैल, ऐसे जो जीवित प्राणी है उसके दाहिने सींग से आगे का जो भाग है वो लेकर आना है और उसको कुमार को धारण, गले में धारण करना है। आज भी हम उसको गले में, हाथ में, कमर में अलग अलग प्रकार के जो है रक्षा विधि से धारण करने के लिए बताया है। ऐन्द्री ऐन्द्राद्या औषधयाः जीवक ऋषभकौ च, ऐन्द्रादि जो अभी प्रजास्थापन गण आ गया और जीवक आदि जो जीवनीय गण है उसमें से जो द्रव्य है वो आपको धारण करने हैं। यानी च अन्यान्यपि ब्राह्मणाः प्रशंसेयुः अथर्ववेद विदः, जो अथर्ववेद को जानने वाले ब्राह्मण मतलब आचार्य है वो जिस द्रव्य को कहेंगे धारण करने के लिए वो करना चाहिए। आगे सूत्र 63, क्रीडनकानि खलु कुमारस्य विचित्राणि घोषवंती अभिरामाणि च अगुरुणि अतीक्ष्णाग्राणि च अनास्य प्रवेशिनी च अप्राणहराणि च अवित्रासनानि स्युः। क्रीडनक मतलब उसका जो खेलने हैं, उसको खेलने के लिए जो हम वस्तुएं देते हैं, खिलौने जो है वो कैसे होने चाहिए, तो विचित्राणी नानाविध प्रकार के होने चाहिए, एक ही प्रकार के नहीं होने चाहिए खिलौने, अनेक प्रकार के होने चाहिए। घोषवंती, उसमें से अच्छा आवाज निकालना होना चाहिए, आवाज करने वाले जिसमें से साउंड अच्छा है ऐसे खिलौने चाहिए। अभिरामाणी दिखने के लिए अच्छे होने चाहिए, दिखने के लिए सुंदर खिलौने होने चाहिए। च अगुरुणी मतलब ज्यादा हेवी वेट नहीं होने चाहिए, बालक आराम से उठा सके ऐसे होने चाहिए, लघु हेवी वेट नहीं चाहिए। अतीक्ष्णाग्राणी, उसके जो अग्र है वो तीक्ष्ण नहीं होने चाहिए, अगर वो अग्र तीक्ष्ण होंगे तो बालक को व्रण उत्पन्न हो सकता है। अनास्य प्रवेशानी, मुख के अंदर प्रवेश करने के जैसे इतने छोटे नहीं होने चाहिए, बड़े खिलौने। अभी आज तो टीथर मिलते हैं बालक को मुंह में डालने के लिए, अलग अलग प्रकार के टीथर, ये बहुत अच्छी, आजकल बालकों के खिलौने बहुत अच्छे आते हैं। च अप्राणहरानी, और उसका प्राण को भय हो ऐसे कोई खिलौने नहीं होना चाहिए। और अवित्रासनानी, बालक डर जाए उस खिलौने से, ऐसे खिलौने नहीं होने चाहिए। न ही अस्य वित्रासनम साधु, बालक को डराना यह अच्छी बात नहीं है, असाधु है। तथा तस्मात् तस्मिन् रुदति अभुंजाने वा अन्यत्र विधेयाताम अगच्छति राक्षस पिशाच पूतनाद्यानाम नामानि आरुह्यता कुमारस्थस्य वित्रासनार्थम नामग्रहणम न कार्यम सा। देखो कितना महत्व का नियम है।
बालक को डराना नहीं चाहिए, गलत बात है। अगर बालक रो रहा है और अगर खाना नहीं खा रहा है तो उसको ए राक्षस ए इधर आजा, ए पिशाच इधर आजा, ए पूतना तू आजा, उसको लेके जा, ए मरकट इधर आजा, हम ए बुआ इधर आजा, ऐसे करके बालक को बोलते हैं। उनके नाम को बुलाकर आरुयता इधर आके बालक को लेके जा, या ये इधर आजा, डर देख भी खा नहीं रहा है, ऐसा कुमार को त्रासन करने के लिए और उसका नाम ग्रहणम न कार्यम, ऐसा नहीं करना चाहिए। इससे बालक के मन में अनायास मन में उसमें डर पैदा हो जाता है किसी विशेष के लिए। मेरे पास ऐसा एक बच्चा है जिसको अन, मतलब तम का भय के रखा है। क्या करती थी उसकी माँ, जब वो बालक त्रास देता था या कुछ तकलीफ देता था उस माँ को, रोता था, खाना नहीं खाता था, तो उसकी माँ एक छोटे से कमरे में अंधार, पूरा अंधार करके उसमें पूरा वो तमक तमोमय ऐसे खोली में उसको रख देती थी और लॉक कर देती थी, और ये बहुत उसको शिक्षा देती थी इस प्रकार से। और ये इतना डरा डर जाता था बालक कि बड़ा होने के बाद उसके मन में आ, इसके लिए डर पैदा हो गया है। वो किसी भी अंधेरी जगह पे नहीं जाता है, उसको डर, ये बालक का मतलब ये बाद में हुआ है, तो इसके बालक को ऐसे किसी भी चीजों के डर उसके मन में नहीं आना चाहिए। ए मरकट इधर आ जा, बैठ यहाँ पे, देख ये खा नहीं रहा है, तो ऐसा डर, ये कुत्ते हम ऐसे बुलाते हैं, बुआ को बुलाओ क्या, मराठी में हम ए बुआ इकडे ये असं म्हणतो, वो ऐसा नहीं करना चाहिए। बालक को कभी डरा, किसी भी चीज का डर उसके मन में पैदा नहीं करना चाहिए और ऐसा करना, करना योग्य भी नहीं है। यदि तू आतुर्यम किंचित कुमारमागच्छेत, अगर बालक में किसी प्रकार का आतुरावस्था उत्पन्न हो जाए तो तत् प्रकृति निमित्त पूर्वरूप लिंग उपशय विशेष ही तत्वतो अनुबुद्ध्य, तो उसकी प्रकृति मतलब स्वभाव क्या है, बालक का देह का स्वभाव क्या है, दोषों का स्वभाव क्या है, निमित्त मतलब हेतु क्या है, उसके पूर्व रूप क्या है, लिंग लक्षण क्या है, उपशय अनुपशय क्या है, इसको देखकर उसका तत्वतः अनुबुद्ध्य, उसका परीक्षण करके सर्व विशेषान आतुरौ औषध देश काल आश्रयान अवेक्षमाणम चिकित्सितुम आरभेत। तो उसके दोषों का विशेष क्या है, आतुर के लक्षण क्या है, औषध के परीक्षण क्या है, देश कौन सा है, काल कौन सा है, और आश्रय मतलब शरीर कैसा है, इसका परीक्षण करके फिर चिकित्सा करना शुरू कर देना चाहिए। और चिकित्सा करता, करते समय एतेनम मधुर मृदु लघु सुरभि शीत शंकरम कर्मम प्रवर्तयम, तो उसकी जो द्रव्य औषध द्रव्य होने चाहिए वो मधुर रस के, मृदु गुण के, लघु गुण के, सुगंधी शीत वीर्य के, और शंकरम, शंकर की व्याख्या टीका में है, शम इति कल्याणम तम करोति इति शंकरम, जो कल्याण करता है वो शंकर है, तो कल्याण करने वाले औषध वहां पे उपयोग में लाने चाहिए, जो दैव उपाश्रय जो औषध है वो भी उपयोग में लाने चाहिए। एवं सात्म्य ही कुमारा भवंती, इन्हीं को सात्म्य है कुमार, मधु, मधुर, लघु, सुरभि, शंकर, इनको कुमार मतलब बालक सात्म्य है। तथा ते शर्म लभते चिराय, इन सभी चिकित्सा से उसको दीर्घकाल तक आरोग्य प्राप्त होकर रहता है। अरोगे तु अरोग वृत्तम आतिष्ठेत देशकाल आत्मगुण विपर्यण वर्तमान। अगर वो व्याधित नहीं है, अरोगी है, तो उसको ऐसी अवस्था में उसको देश काल और आत्म, आत्मा मतलब फिर से शरीर, इनका गुणों का, उनके जो गुण है इसके विपरीत गुण का आचरण उसको करना है। जिस देश में है उस देश के विपरीत गुण का आचरण करना है, जिस ऋतु में है उस ऋतु के विपरीत गुण का आचरण करना है। क्रमेण असात्म्यानि परिवर्त्य उपयुञ्जानः सर्वाणि अहितानि वर्जयेत्। जो उसको असात्म्य है उसको क्रमशः वर्ज करके फिर सभी अहितकारक वस्तुओं का, आहार विहारों का परित्याग करना है। तथा बलवर्ण शरीर युषाम आयुषाम संपत अवाप्नोति इति, इन सभी चिकित्सा से या स्वस्थ वृत्त से बालक वर, बालक का शरीर ये बलवर्ण से युक्त होकर आयु संपद उसको मिल जाती है। एवं एनम 66 नंबर का सूत्र है, एवं एनम कुमारम आयौवन प्राप्ते है धर्मार्थ कौशलागमनात् च अनुपालयेत। ऐसे इस, इस सभी अभी तक जो पूरे आठवें अध्याय में बताया, ये सभी कुमार का आयौवन प्राप्तम, जब तक वो यौवनावस्था को प्राप्त नहीं होता तब तक ये उसको चिकित्सा करनी है, और यौवनावस्था को प्राप्त होकर वो धर्म अर्थ में कौशल होना चाहिए, इसका ख्याल रखना है, इसका अनुपालन करना है। मतलब हमें ऐसा व्यक्ति बनाना है जो एक उत्तम नागरिक हो, राष्ट्र के प्रति उसका कार्य अच्छा हो, राष्ट्र के प्रति उसके विचार अच्छे हो, राष्ट्राय वो कार्य करे, राष्ट्र के प्रति हित कर ध्यान में रखकर वो कार्य करे, राष्ट्र को, राष्ट्र में रहने वाले सभी नागरिकों को किसी भी प्रकार से वो हानि न पहुंचाए, ऐसा नागरिक हमें निर्माण करना है, ये इसका उद्देश्य है। इति पुत्राशीषाम समृद्धिकरम कर्मम व्याख्यातम। इस प्रकार से अपत्य के प्रति कल्याण की कामना करने के लिए बालकों की समृद्धि करने वाले ऐसे कर्म हमने बताए। तदाचरण, उसका आचरण करते हुए यथोक्त ही विधि ही पूजाम यथेष्टम लभते अनुसूयकम, जो अनसूयक है मतलब दूसरों के गुण में दूसरों में के प्रति गुणों की इच्छा करता है, दोष नहीं दिखाई देता, ऐसा मनोनुकूलम यथा इष्टम, ऐसा, अ, प्रतिष्ठा प्राप्त करता है, उत्तम समाज में वो समाज मान्य होता है, ऐसा अपत्य उत्पन्न होता है। तत्र श्लोकौ पुत्राशीषां कर्म समृद्धि कारकम यदुक्तम एतत् महत् अर्थ सहितम तदाचरण्योः विधिभिः यथातथम पूजा यथेष्टम लभते अनुसूयकम। यही गद्य को पद्य में फिर से लिख रहे हैं कि प्रयोजन होना चाहिए, किसी उत्तम प्रयोजन के साथ अत्यंत श्रेष्ठ पुत्र की शुभ कामनाओं के निमित्त समृद्धि कारक कर्मों को हमने कहा है।
इसका नियम पूर्वक समुचित रूप में आचरण जो व्यक्ति करता है वो दूसरों को निंदा नहीं करने वाला, ऐसा पुरुष, ऐसा अपत्य उसको उत्पन्न होता है और वह समाज में उसको प्रतिष्ठा प्राप्त होती है। अंतिम सूत्र, शरीरम चिंत्यते सर्वम दैव मानुष संपदा सर्वभावैः यत यतः तस्मात् शरीरम स्थानम उच्यते। तस्मात् शारीरम शारीरम स्थानम उच्यते। अब वो कह रहे कि शरीरम चिंत्यते सर्वम, सभी प्रकार से साधनों के द्वारा दैव मानुष संपदा, दैव संपद मतलब देवताओं की युक्त गुण जो है, उत्तम गुण, उसका वर्णन, और मानुष संपदा मतलब मनुष्यों की जो उत्तम गुण है, इनसे युक्त ऐसे शरीर का चिंतन, विचार या विवेचन जहां पे किया जाता है, ऐसे सभी भावों से मतलब संपूर्ण सूक्ष्मादि सूक्ष्म विषयों का जिसमें शरीर का विचार करके जहां वर्णन किया है, ऐसा शारीर स्थान उसको कहा जाता है। ये शारीर स्थान की व्याख्या है। इति च, इति अग्निवेश कृत तंत्रे चरक पद संस्कृते शारीर स्थाने जाति सूत्रियम नाम अष्टमो अध्यायः। इस प्रकार से अग्निवेश ने निर्माण किया हुआ, चरक ने संस्कारित किया हुआ शारीर स्थान का जाति सूत्रीय नामक अष्टम अध्याय यहाँ पे पूरा हुआ। इति शारीर स्थानम संपूर्णम। इस प्रकार से शारीर स्थान पूरा खत्म हो गया। अब किसी को प्रश्न है तो आप प्रश्न पूछ सकते हो, अन्यथा मुझे जो कहना है वो मैं कहना चाहता हूं। कुछ प्रश्न है किसी को अभी के विषय में? अभी जो आज विषय हुआ इसमें किसी किसी को कुछ प्रश्न है?
अ, नमस्ते सर।
नमस्ते।
सर कल परसों जो हमने देखा था वो अ, सूतिकागार और उसके अंदर जो भी हमें अ, अ, तैयारी करके रखनी है, जो काष्ठ वगैरह बताए हैं या जो भी औषधि बताए, वो आजकल के जमाने में तो सारे मिल नहीं सकते।
हाँ हाँ, यस,
अ, अ, वो कुछ मांस भी बताए गए, कुछ पक्षियों के मांस या कुछ बताए गए, तो, तो प्रैक्टिकली इन सबको कैसे लेना है सर, इसमें से कैसे अ,
नहीं नहीं, इसके जो गुण है, ये जो द्रव्य बताए हैं या जो वस्तुएं बताई है, इसके गुणों का विचार करना है और उसको कालानुरूप देखना है। तो अब गुण मतलब क्या कि सूतिका को वहां पे आराम मिले, ऋतु सुख होना चाहिए, या उसको मानसिक शारीरिक कोई भी व्यथा होनी नहीं चाहिए। इसे आज क्या करते हैं, आज <clears throat> डिलीवरी होने के बाद डायरेक्ट उसको एसी, मतलब एसी रूम रहती है हॉस्पिटल में, मैंने देखा है ये एसी रूम में बैठ, मतलब डिलीवरी हुई है, अभी डिलीवरी हुई है और उसको शिफ्ट करते हैं एसी रूम में। बड़े बड़े कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में मैंने देखा है, पूना, बॉम्बे, पूना जैसे सिटियों में ये होता है।
हाँ सर।
तो ये नहीं होना चाहिए। एसी में जाके बैठेगी वो सूतिका जिसकी अभी अभी डिलीवरी हुई है, तो उसको वात प्रकोप तो होना ही होना है। ये जो एक मॉडर्नाइजेशन का जो एक ये जो कंसेप्ट आई है ना कि मॉडर्न जब सब ये, या जो स्त्री है आज की जो स्त्री है, जो मतलब जो सो कॉल्ड मॉडर्न स्त्रियाँ जो है, वो डिलीवरी होने के बाद तुरंत कार्य शुरू कर देती है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
मतलब वो कहती है कि हाँ मैं तो बीमार नहीं, पर वो हमें कम से कम छह महीने ख्याल रखना चाहिए सभी का।
हाँ सर।
तो ये जो बताया है वो स, उसका विचार करके आज के जमाने से द्वारा हम बदलाव कर सकते हैं। आहार में, विहार में, घर के हम अभी आ, आ, क्या, हाँ बोलिए, बोलिए मैडम, क्या
बहुत सारे हाँ सर, वही कि काफी परिस्थितियों में ऐसा प्रश्न आ जाता है कि how to correlate it and how to make it feasible in today's situation.
नहीं गुण देखने हैं वो जो वर्ण
काफी सारे परिस्थितियों में ये प्रश्न आता है, तो अ, मुझे वही मालूम करना था।
जो किसी भी घटक के ग्रंथों में जो जो गुण बताए हैं उस गुण को आज के परिप्रेक्ष्य में उस वस्तु को क्या प्रदर्शित करती है। समझो उन्होंने बताया है कि अमुक अमुक प्रकार का फल परुषक लखो, आज परुषक तो हमें मिलता नहीं है तो हम सेब रख सकते हैं। इस प्रकार से आज के काल के अनुसार उसको थोड़ा सा परिवर्तन करके हम कर सकते हैं।
जी सर।
इतनी, इतना फ्री हैंड ग्रंथकारों ने हमें दिया है।
जी सर, धन्यवाद sir, that's a great help, thank you so much.
Hello.
हाँ नमस्ते।
नमस्ते सर, अ, मेधाजनक संस्कार विषयी सांगा का?
काय?
मेधाजनक संस्कार असतो ना बालकामध्ये करतो,
हाँ,
त्याविषयी सांगा.
मेधाजनन संस्कार मतलब यही उसको लेहन संस्कार ही कह-, कहा जाता है। उसमें कई प्रकार के द्रव्य, मतलब जो, अ, जैसे सुवर्ण है, अ, सारिवा है, म-, म-, यष्टि मधु है, या जो गुड़ुची, हरितकी आदि भी द्रव्य ले सकते हैं। अ, प्रायः तिक्त कषाय कटु रस के द्रव्य होते हैं और तो किंचित मधुर अनुरस या मधुर रस के भी होते हैं। उनको लेहन करके उसका अवलेह बना के या मधु घृत में युक्त करके हमें बालक को वो बार बार छह महीने तक बालक को वो, अ, उसका चाटन करना देता, देना पड़ता है, उसको देना, दे, अ, ये करना पड़ता है। अ, उसके कुछ कल्प काश्यप ने भी वर्णन किए हैं, वो हम अगले पर्व में देखने वाले हैं कि काश्यप ने किस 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 प्रकार से लेहन कर्म बताया है। और, अ, अथर्ववेद में कुछ प्रकार के मंत्र उच्चारण बताए शांति सूक्तों में इसका उल्लेख आया है, जो आ, मुझे लगता है, और जिसको हम मातृका कहते हैं ना, सप्त मातृका, हमारे घर में भी उसकी मूर्तियां रहती है दे, देव, देवालय में। जो महाराष्ट्र में पद्धति है कि जो घर का जो देवालय रहता है उसमें सप्त मातृकाओं की एक प्रतीक रहता है। तो सप्त मातृका क्या है? तो दे सप्त मातृका उनके नाम भी है, और ये उस समय की सात पेडियाट्रिशियंस थी वो जो बालकों का ख्याल रखती थी, उनका वो अभी उनको देवता स्वरूप माना गया बाद में, और उनका उनकी पूजा कर अभी वो पूजा को में आ गया, पर उनके सारे ग्रंथ शायद उस समय में होंगे जो आज हमें अवेलेबल नहीं है। सुश्रुत संहिता में, काश्यप में आ, और भी अन्य संहिताओं में कई प्रकार के बालकों के इस प्रकार के उपचार मिलते हैं। मंत्र विधि से उसका मंत्र कुछ कहकर आ, हमारे शारीर स्थान में भी दो तीन मंत्र अभी आठवें अध्याय में आए हैं। दो तीन मंत्र हमने देखे कि स्तनपान करने के पहले मंत्र है, लेहन कर्म करने के लिए मंत्र है, जन्म के होने के बाद नामकरण के समय मंत्र है, अंगत अंगत संभवसी इस प्रकार का एक मंत्र है। ऐसे कई प्रकार के मंत्र हमें आ, मिलते हैं जो ज्योतिष शास्त्र में भी आ, वो मंत्र है। ज्योतिष शास्त्र कहा जाता है, ज्योतिष शास्त्र ये उसका अपभ्रंश है। तो ये सभी शास्त्रों में या वराहमिहिर की संहिता जो है बृहत संहिता, उसमें भी इस प्रकार का कुछ संदर्भ मिलते हैं। तो उनका उच्चारण करके फिर वो कर्म एक तो आ, करना पड़ता है। दो प्रकार आजकल मिलते हैं समाज में, एक तो पिता करता है वो संस्कार, या फिर मामा जी के हाथों से किया जाता है, वो संस्कार किए जाते हैं। तो ये संस्कार करना बहुत आवश्यक है, मेधाजनन संस्कार। और ये आसान है, ज़्यादा कुछ ये नहीं है। जो हमारे जो वैदिक विधि करने वाले जो आचार्य होते हैं, ब्राह्मण होते हैं, उनको ये विधि पता होती है, उनको ये सिखा भी जाता है, पर वो किया कर, करते नहीं है। अब मेरी जो बेटी थी, बेटी है तीन साल की, तो उसका जो हमने लेहन संस्कार किया था, मतलब उसका जो और अन्नप्राश संस्कार किया था, वो हमने आ, पता किया कि जो केरल का पद्मा पद्मनाभ का मंदिर है वहां पे किया जाता है ऐसा संस्कार। तो हमने वहां पे जाके उसका संस्कार वहां पे किया, छः वो जब छह मास की थी। और वहां पे जाने के बाद जब हमने उसका किया कि हमें ये ये संस्कार करना है, तो वहां का जो मंदिर के जो वो पुजारी वगैरह थे वो अचंभित हो गए। वो कहने लगे कि कितने सालों में ये संस्कार करने के लिए यहाँ पे कोई नहीं आया, नहीं तो पहले के जमाने में सभी जो लोग थे, सभी जातियों के, वो अपने बच्चे के लेहन कर्म और अन्नप्राश संस्कार करने के लिए मंदिर में आते थे। पर बीच के काल में ये बीस से तीस साल में सब कुछ बंद हो गया था, और अभी आप बहुत साल के बाद आप पहले व्यक्ति ऐसे हैं कि आप आए। और मेरी बेटी का वहां पे अन्न संस्कार होने के बाद वहां पे फिर से शुरू हो गई है। मतलब वहां पे जो मेरे हमारे रिलेटिव वहां पे रहते हैं, उन्होंने बताया कि अभी वो फिर से उसको एक, क्योंकि सभी ने देखा वहां पे कि संस्कार हो रहा है, तो फिर से वो धीरे धीरे शुरू हो रहा है। तो हमारे यहाँ पर भी जो जो गांव में मंदिर है, वो मंदिर में जाके ये संस्कार करना चाहिए।
ये हम भूलें, भूलना नहीं चाहिए कि हमारे ये प्राचीन सभी संस्कृति में ये बिठा के रखा है। सिर्फ करने का हमें वो शुरुआत करनी चाहिए, किसी ने शुरुआत करनी चाहिए। तो ये मेधाजनन संस्कार ये अत्यंत आवश्यक है और ये करना ही चाहिए। वैक्सीनेशन के वैक्सीनेशन ऐसे करने हम बहुत रहते कि नहीं वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन, उसी प्रकार से ये भी करना है। मैंने मेरा उदाहरण बताया कि मेरे, मुझे एक भी वैक्सीन नहीं दी है, मेरे पिताजी ने ओपीवी भी नहीं दिया है, कुछ भी वैक्सीन नहीं दी है, पर मुझे लेहन कर्म किया है। और वो वैद्य विमगोक्टे और वैद्य वाग्भट वैद्य, ऐसे दो वैद्य नासिक में थे, उन वो मेरे पिताजी के गुरु थे, तो दोनों ने मिलकर वो संस्कार किया है। और उस समय उन्होंने ऐसे बारह तेरह लड़कों को, लड़के लड़कियों को, छोटे जो छोटे थे उनको किया था। और मुझे याद है वैद्य विमगोक्टे जो थे वो 1995 में गुजर गए, तब मैं बारह तेरह साल का था। तो मुझे वो हर साल में एक बार मुझे मिलने के लिए आते थे, मेरा पूरा परीक्षण करते थे और उसके नोट्स लिखते थे। अब उनके पास पड़े होंगे उनके घर में तो देखना पड़ेगा। मतलब उन्होंने ये फॉलोअप भी रखा था अंतिम वर्ष तक कि जिसको लेहन किया है उसका, उस बच्चे का, अब वो क्या परीक्षण का, मुझे, मैं तो बहुत छोटा था, मुझे ज्यादा कुछ याद नहीं। पिताजी भी मेरे नहीं रहे, पिताजी रहते तो वो भी बताते कि क्या करते थे, पर उसको ऐसे कुछ तो करना चाहिए, एक प्रोजेक्ट ऐसा करना चाहिए।
ओके thank you sir. Sir आणि अशी एक धारणा राहते की लहान मुलांची पत्रिका बाह्य करत करत नाही असं पण एक राहतं तसं काय असतं का?
अब देखिए पत्रिका क्या है, तो पत्रिका मतलब ये कोई अंधश्रद्धा नहीं है। पत्रिका मतलब जिस समय में बालक का जन्म हुआ उस समय में सभी जो अवकाश में जो ग्रह गोलक है उनकी क्या परिस्थिति थी, उनको वो कौन से राशि में है, कौन से नक्षत्र में है, कौन से चरण में है, कौन से कारण में, ऐसा सब होकर इन्होंने सवाल पूछा है कि जो पत्रिका बनाई जाती है, जो कुंडली बनाई जाती है, होरोस्कोप, उसका क्या महत्व है, ऐसा देखना चाहिए नहीं चाहिए? तो मैं कहता हूं बिल्कुल देखना चाहिए। होरोस्कोप जो है वो उस व्यक्ति का पूरा चित्र है, हमें वो व्यक्ति कैसी है वो पूरा पता चलता है उसके होरोस्कोप से। और horoscope is your biodata, it's it's a kind of biodata. तो वो उससे कई वो कहने वाले लोग भी है, पता करने वाले लोग भी है, उसके अधिकारी पुरुष है, व्यक्ति है, कई मुझे पता है लोग इस प्रकार का उत्तम ज्ञान उनको है, तो उनसे ज्ञान करवा के उसके अनुसार अगर कुछ विधियां की, कुछ बदलाव किए, कुछ पथ्यापथ्य किया तो जिंदगी में बहुत जरूर फर्क आता है। ऐसा मैंने भी अनुभव लिया है और मैंने देखा भी है, तो जरूर करनी चाहिए, ये कोई अंधश्रद्धा नहीं है, बिल्कुल ये शास्त्र है।
आणि कॉम्प्युटराईज राहते पत्रिका ते त्याचं कसं राहतं म्हणजे फरक आहे का म्हणजे का नाही?
सेम है, कुछ कुछ फर्क नहीं है। कंप्यूटराइज क्योंकि आज सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर में हम होरोस्कोप बनाते हैं तो वो एकदम सही है, कुछ गलत नहीं है। लेकिन कंप्यूटराइज में जो उसके फल दिए जाते हैं कि ऐसा जगह है तो ऐसा मिलता है वगैरह, वो ठीक नहीं है, क्योंकि वो वो सिस्टम में बिठा के रखा है। तो वो जो जानने वाला व्यक्ति है उससे ही वो करवाना चाहिए। पत्रिका आप निकालो कंप्यूटराइज, पर वो उसको जो पहचानने वाला, उससे बता, मतलब उसका जो प्रेडिक्शन करने वाला है वो ज्ञानवान व्यक्ति ही कर सकता है।
Thank you very much thank you.
नमस्कार सर।
हाँ
एक प्रश्न है। गर्भ काट कर गर्भ का जो बताए है उसमें आजकल जो ये बहुत कंप्लेन होती है कि शॉर्ट सर्विक्स होता है इसकी वजह से बेड रेस्ट होते हैं।
हाँ
शॉर्ट सर्विक्स है हाँ, इसकी वजह से।
हाँ।
तो ये जो शॉर्ट सर्विक्स है और वो बेड रेस्ट जो देते हैं तो उसके लिए हम ट्रीटमेंट पार्ट में जो गर्भस्थापन विधि बोला है तो वो क्या कर सकते हैं और वो कंप्लेंट जो है शॉर्ट सर्विक्स ये हम किसमें बिठा सकते हैं?
देखिए, एक संदर्भ आया था शारीरिक स्थान के आठवें अध्याय में कि जैसे नौवां आठवां मास शुरू हो जाता है तो योनि पिचू रखना है। वो स्पेसिफिक द्रव्य भी बताए थे, उन द्रव्यों से सिद्ध किया हुआ तैल उसका पिचू बना के योनि प्रदेश में रखना है। उससे जो पूरा त्रैवर्त्य योनि है वो मृदु हो जाती है, स्निग्ध हो जाती है और वो प्रसव के लिए युक्त हो जाती है। आजकल क्या करते हैं कि पूरा मतलब बेड रेस्ट देते हैं और एक वन ऑफ द रीजन है सीजर करने का, तो ऐसा कुछ नहीं है। और दूसरा, कुछ कालतः शरीर में बदलाव भी आए हैं। पहले आजकल लड़कियां कैसी है कि उनको जीरो फिगर चाहिए, मतलब वो करीना कपूर को फॉलो करती है, दीपिका पादुकोण को फॉलो करती है और वो जीरो फिगर के पीछे लगी हुई होती है। पर जो आ, पहले के जमाने में थे, पहले के मतलब आप हीरोइन भी देखिए, मधुबाला है या मीना कुमारी थी, तो वो क्या जीरो फिगर वाली नहीं थी। तो ये जो विकृति दिमाग में आके बैठी है ना, उससे बहुत ज्यादा कार्शत्व निर्माण होता है, धातुएं असार उत्पन्न होती है, क्योंकि वो लड़कियां आजकल खाती भी नहीं है ठीक से, क्योंकि उनको वो फिगर चाहिए। वो फिगर के पीछे जाके वो खुद का नाश करवाती है और सब कुछ उससे विकृति आती है। तो ऐसे जीरो फिगर जिसके जिसको शरीर में पोषण ही नहीं हुआ है, उसको एक तो गर्भधारणा नहीं होती, और अगर हो गई तो वो स्थिर नहीं होती। तो इसलिए अच्छा खान पान करना चाहिए, व्यायाम करो, अच्छा खाओ, ऐसा होना चाहिए।
शॉर्ट सर्विक्स यानी वो स्नायु के
हाँ मुझे पता है, हाँ हाँ मुझे पता है। उसके लिए उसके लिए पहले से ही जो गर्भधारणा करने से पहले से ही जो जो विधियां अभी पूरा पढ़ा हमने, जो पूरी विधियां है वो करनी चाहिए, और उसके बाद में वो हम टाल सकते हैं, वो कोई प्रॉब्लम नहीं।
लेकिन अगर हो गई तो उसके बाद हम ये जो बताया है गर्भस्थापन तो वो क्योंकि बेड रेस्ट ही बोल देते हैं मॉडर्न तो बहुत बेड रेस्ट ही बोलते थे कि बेड रेस्ट लो, बाकी मेडिसिनेशन का कोई तो ये गर्भस्थापक औषधि जो है वो अगर हम उसमें यूज करें और सबसे नीचे रखें तो
हाँ यस, कर सकते हैं, हाँ हाँ, यस यस, कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने बाई बीस, बीस जुलाई से हमने ये उपक्रम शुरू किया था चातुर्मास का अध्ययन का। 31 जून तक ये पूरा होना चाहिए था, पर डिटेल पूरा एक एक श्लोक का विवरण हम करते रहे थे और इसके कारण ये 9 दिन ज्यादा तक चला, मतलब 31 तारीख को ये खत्म होना चाहिए था। आज उसको अंतिम दिन आज का आया है। आप सभी ने पहले दिन से जो एक पेशेंस रखा, जो 7 बजे 6 बजे इस प्रकार के उठ के हम अध्ययन करते थे, आप सभी का जो एक प्रकार का उत्साह रहा और उसी उत्साह के कारण मैं भी, मुझे भी जो विवरण करने में एक चिंतन होता था या एक प्रकार का मुझे भी उत्साह मिलता था। तो आप सभी को मैं सबसे पहले धन्यवाद देता हूं कि आप सभी ने इस उपक्रम में आप शामिल, शामिल हुए। अ, मैं आपको एक विनती करता हूं कि किसी को अगर कुछ कहना है, आपके अनुभव बताने हैं, आपका क्या-क्या आपको, अ, यहाँ पे, अ, आपने किया या आपको अनुभव कैसे थे, यू कैन शेयर इट. एक गूगल फॉर्म भी हमने बनाया है, वो बाद में हम आपको सेंड करने वाले हैं। पर आप यहाँ पे अगर आपको कुछ बोलना है तो दो-दो मिनट में आप जरूर बोल सकते हो। किसी को अगर कुछ इस उपक्रम के बारे में, इस अध्ययन के विधि के बारे में, अध्ययन की पद्धति के बारे में, अध्ययन के बारे में अगर कुछ बोलना है तो आप आपके मनोगत की और किस प्रकार से हम इसको सुधारा, सुधार ला सकते हैं, किस प्रकार से और, अ, बदलाव कर सकते हैं, आप ये भी बता सकते हैं।
सर नमस्ते।
नमस्ते।
सर अभी 45 इयर्स एज हो गया है, but I have been trying to learn Ayurveda from the day we left. I mean, जब कॉलेज में थे तो कब कुछ समझ में नहीं आता था। आप समझ सकते हो कि उस एरा में तो हमारे टीचर्स भी, अ, सिर्फ पास होने के लिए पढ़ा करते थे।